Hello dear students, myself Bharat Dadhich, zoology faculty, team CLC। देखो, बॉस के सानिध्य में आपने बहुत अच्छा काम किया है और बॉस आपके साथ जी जान से लगे हुए हैं। और आपने देखो बायोकेम दे दिया, उसके अलावा DCM, उसके अलावा फिजिक्स को, ये इतने होने के बाद में आपको इतना कॉन्फिडेंस डेवलप्ड कर लिया है कि सिलेक्शन तो होना आपका तय है, इसमें कोई शक नहीं है। और CLC जी जान से आपके साथ लगी हुई है और CLC आप देखो एग्जाम तक आपके साथ है। भाई आपके 10 दंगल करवा रही है, आपके इतने मेजर हो गए हैं, इतने माइनर हो गए हैं, और दंगल में आते आते तो आप अपने आप को वैसे ही एक्सपर्ट समझने लगी जाते हो। और जहां तक मुझे उम्मीद है तो आपके देखो अब डे बाय डे आपके परसेंटेज बढ़ते जा रहे हैं। किन्हीं कारणों से अगर परसेंटेज बन भी अगर मान लो थोड़े बहुत कम है या बढ़ नहीं रहे हैं तो इसमें टेंशन करने की जरूरत नहीं है। आप CLC के जो सॉल्यूशन है उसको अच्छी तरह आप देखें, उसके बाद में आप कोई प्रॉब्लम आपको, वैसे तो प्रॉब्लम आई नहीं रही है, और फिर भी अगर मान लो आपको लगता है कि वास्तव में इसमें मुझे प्रॉब्लम है तो बेटा दंगल वाले पेपर है, उनको अच्छी तरह आप फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, जूलॉजी का, बॉटनी का बहुत अच्छे से आप सही तरीके से करें। और हम बिना टाइम वेस्ट किए हुए आगे चलते हैं। आज दंगल आपका 4, जो कि मैं समझता हूं कि बहुत ही अच्छा गया होगा, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है। जितने भी पेपर बनाए जा रहे हैं बेटा NEET पैटर्न है, न्यू NEET पैटर्न, क्योंकि बॉस ने स्पष्ट भाई कह रखा है कि पेपर होना है तो CLC का ही होना है, और आप NEET से मैच करवाओगे, बिल्कुल ऐसा का ऐसा पेपर आपको CLC के दंगल से NEET में आपको ऐसा का ऐसा मैच मिल जाएगा। क्योंकि रात दिन आप जानते हो बॉस के द्वारा इतनी खतरनाक तरीके से मेहनत की जा रही है, न दिन देखा जा रहा है न रात देखी जा रही है, आपके साथ लगे हुए हैं। और मुझे काफी उम्मीद है कि आपको वास्तव में ही जो मीडियम स्टूडेंट भी था, जिसका मीडियम एवरेज आ रहा था, वो भी बॉस के सानिध्य में टॉप रैंक पे चल रहा है। आप देखो नए बैचेज स्टार्ट हो रहे हैं और उसमें भी आप देखो डे बाय डे बहुत अच्छे से एडमिशन चल रहे हैं हर जगह से। मतलब पहले नॉर्थ इंडिया में ही था, अब आपको मालूम है ये इंडिया के पूरे कोने-कोने में फैल जाएगा और जब रिजल्ट आएगा तो निश्चित मान के चलना इस बार पूरे इंडिया में अपना ही नाम है। चलो देखते हैं फर्स्ट दंगल फोर्थ में। देखो आपके यहाँ करने का न्यू पैटर्न में क्या है, सेक्शन ए। अब सेक्शन ए में आपको मालूम है यहाँ 140 मार्क्स से, इसको ध्यान रखना है। ऐसे सेक्शन बी जिसमें आपको 15 प्रश्न मिलेंगे, उसमें से भी आपको वहां से चूज करने होते हैं। बेटा इसमें से देखो सेक्शन ए में क्या है, यहाँ 35 मल्टीपल चॉइस एमसीक्यूज मिलते हैं और उस आप अच्छी तरह जानते हो ये 4 नंबर का है। यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी आपके सामने है। अब हम बिना टाइम वेस्ट किए हुए आगे बढ़ते हैं, इसका सॉल्यूशन करते हैं। देखिए बेटा फर्स्ट नंबर अगला कह रहा है यहां से आपने देखा एक सामान्य दृष्टि वाले पुरुष जिसके पिता वर्णांध थे, इसका मतलब एक सामान्य दृष्टि वाले पुरुष मतलब मेल जिसके पिता वर्णांध थे, एक ऐसी स्त्री से विवाह करता है जिसकी माता वर्णांध थी, इसकी संतान एक पुत्री हुई, इस पुत्री में वर्णांध होने की संभावना रही होगी। वेरी मोस्ट है, आप अच्छी तरह जानते हैं जब इस टाइप के प्रश्न आते हैं तो सबसे पहले हम उसके फादर या मदर को चेक कर लेते हैं कि ये normal vision man whose father was colour blind. देखो यहां पर आपके सामने बेटा ये हम उस मैन की बात कर रहे हैं और ये इसके फादर की बात किया है और फादर है कलर ब्लाइंडनेस, और आप जानते हो कि मेल में ये वाई क्रोमोसोम्स फादर से आए हैं, इसलिए यहां कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सामान्य दृष्टि वाले पुरुष जिसके पिता वर्णांध थे, तो देखो इसमें सामान्य दृष्टि वाला ये क्योंकि पिता से मालूम है वाई आया है, और ऐसी सामान्य स्त्री से विवाह करता है। अब देखो वो उसकी वाइफ जो है उसकी माँ आपको मालूम है कैसी है, जिसकी माता क्या है, कलर ब्लाइंडनेस में है। अब जैसे मान लो ये उसकी माँ इस प्रकार से कलर ब्लाइंडनेस में आपके सामने, मदर is colour blindness, इसका मतलब माँ से निश्चित है कि इसके ऊपर एक कैरियर फॉर्म पे यहां पर कलर ब्लाइंडनेस के लिए आ गया। मतलब आपको मालूम चल गया कि इस टाइप के प्रश्न को यहां आपके पास से मेल और फीमेल ऐसे बने हैं। भाई एक सामान्य दृष्टि वाले पुरुष जिसके पिता क्या है, वर्णांध थे, तो वो कैसा हो गया, एक्स वाई, और ऐसी सामान्य स्त्री से विवाह करता है जिसकी माता क्या थी, वर्णांध थी, लेकिन पुत्री कैसी हुई, कैरियर हुई, क्योंकि उससे एक ही एक्स आया है, एक उसके पिता से एक्स आया है। तो यहां पर आप क्रॉस करवाते हैं और फिर देखते हैं कि इसमें कितनी लड़कियां, देखो क्या कह रहा है, एक पुत्री ऐसी हुई जिस पुत्री में वर्णांध होने की संभावना क्या है। आप मालूम है बेटा, जैसे मान लो ये फर्स्ट नंबर आप देखते हो, ये लड़की आपके पास क्या हो रही है, नॉर्मल। फिर आप सेकंड कंडीशन देखते हैं, ये लड़की यहां पर क्या हुई है, कैरियर, तो इसका मतलब वर्णांध तो नहीं है। फिर यहाँ लड़के की स्टेप आई है बेटा, तो यहाँ देखो ये नॉर्मल हुआ है। फिर यहाँ लड़का, ये कलर ब्लाइंडनेस हुआ है। आप अच्छी तरह समझ गए बेटा, इसमें पूछा क्या गया है, डॉटर के बारे में पूछा गया है, और डॉटर आपको मालूम है यहां पर कोई भी ऐसी नहीं है जो कलर ब्लाइंडनेस है। इसका मतलब इसका आंसर कितना चला गया बेटा, 0%। वेरी मोस्ट है। और मैं समझता हूं आपका अगर गलती से गलत हुआ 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 तो आप इसको सॉल्यूशन से अच्छी तरह जान चुके होंगे, घबराने की जरूरत नहीं है, गलतियां होती है देखो, और जो भाई करता है तो इसका मतलब गलती कर रहा है तो वो पढ़ रहा है, लेकिन उस गलती को आगे नहीं करना है, ये जरूर आपको ध्यान रखना है। तो मैं समझू शायद आपका पहला है जिसमें 4 नंबर आंसर चले जाते हैं, पहला क्लियर। सेकंड पे चलते हैं बेटा, देखो नेक्स्ट, फिर ये जेनेटिक्स से आपके पास आया, देखो पेडिग्री एनालिसिस है। अब आप अच्छी तरह जानते हैं कि एनसीईआरटी में इसका डायग्राम भी आपको दिया हुआ है। आपको मालूम चला कि जैसे मान लो ये कैसा हो सकता है, आपको मालूम है जनरेशन फर्स्ट आई है, ये जनरेशन सेकंड है, ये जनरेशन यहाँ थर्ड है। घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत इजी है। आपको मालूम है कि जब हम देखते हैं तो देखो ये एक तरह से डोमिनेंट की स्टेज, क्योंकि देखो क्या होता है कि एक पॉइंट मैं बता देता हूं बोल के कि मान लो all affected offspring have affected parent या पेरेंट्स, अगर ऐसा दिखता है तो यस आता है और नहीं दिखता है तो नो आता है। यस आया तो इसका मतलब डोमिनेंट। अब देखो ये इसके लिए पेरेंट्स है और ये इसके लिए पेरेंट्स है, इसका मतलब आप समझ गए कि यहां पर यस वाली कंडीशन नहीं है, मतलब डोमिनेंट तो यहां पर आ ही नहीं सकता। इसका मतलब डोमिनेंट वाले दोनों करेक्टर आपके पास चले जाते हैं। अब देखो उसके बाद एक्स लिंक्ड रिसेसिव व ऑटोसोमल रिसेसिव। आपको अच्छी तरह मालूम है बेटा कि सिकल सेल एनीमिया वाला जो एनसीईआरटी में दिया हुआ डायग्राम है और उसमें पूछा गया कि ये मतलब जो डिजीज है वो किस प्रकार से दर्शाई जा रही है, तो आप जानते हो ये सिकल सेल एनीमिया से ही शब्द लिया गया है। वो कैसा होता है, ऑटोसोमल रिसेसिव फॉर्म पे आ जाता है। आपको अच्छी तरह मालूम चला इससे, क्योंकि देखो अगर ये एक्स लिंक्ड रिसेसिव होता तो देखो फादर से उसकी डॉटर में जाता और उस डॉटर के उसके सन में जाता, और ऐसी सीरीज यहां नजर आ नहीं रही है। कहने का मतलब एक लड़की ऐसी जिसके फादर वो अगर पीहर जाती है तो उसके फादर बीमार है, ससुराल में आती है तो उसका बच्चा बीमार है। अगर ऐसी कंडीशन मान लो आपको नजर आती है तो वो एक्स लिंक्ड रिसेसिव है और ऐसी नजर इसमें आ नहीं रही है। इसका मतलब आपके पास बचा ही एक ही ऑप्शन है बेटा, ऑटोसोमल रिसेसिव। और मैं समझता हूं आपका ये भी सही हुआ होगा और घबराने की जरूरत नहीं है। फिर भी अगर मान लो आपको लगता है कि इसको दोबारा समझना है तो बेटा प्रॉब्लम काउंटर पे आके आप समझने की कोशिश करें और एक भी चीज को आप एनसीईआरटी को नहीं छोड़े, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इनमें से प्रश्न आते ही हैं और गलती से अगर मान लो गलती हुआ है तो निश्चित है आप इसको सभी जल्दी से जल्दी सुधारें। मुश्किल से पांच मिनट में पूरी पेडिग्री एनालिसिस अच्छी तरह समझ में आता है विथ ट्रिक्स। नेक्स्ट देखो, यहां आपके पास आया बेटा like which part of spermatids forms acrosome of sperm. आप अच्छी तरह जानते हो बेटा कि जैसे मान लो यहां पर आपने स्पर्म का ये इस प्रकार का स्ट्रक्चर देखा। अब यहां आपको मालूम है कि ये एक्रोसोम यहां पर बनते हैं। अब एक्रोसोम का फॉर्मेशन स्पर्मेटिड गोल्जी बॉडी से होता है। टाइम वेस्ट नहीं करना है, आपको मालूम ही है, ये डेफिनेट सबका सही हुआ होगा, तो आपको मालूम है यहां पर गोल्जी बॉडी आंसर चला जाता है और ये एक्रोसोम का निर्माण करती है। नेक्स्ट देखो बेटा, फिर यहां से आपके पास देखो क्या होता है, यहां आया वेरी वेरी मोस्ट है the first moment of fetus and appearance the hair of head and usually observe during the pregnancy on. गर्भवती गर्भ की पहली गतिशीलता और सिर पर बालों का उगना यहां पर सामान्य देखा जाता है। ध्यान रखना डायरेक्ट एनसीईआरटी से लाइन है, ये फिफ्थ मंथ आंसर चला जाता है। बेटा जरूरी नहीं है यही पूछा जाए, आपसे कोई सा भी पूछ लिया जाए तो मैं आपको एक ट्रिक्स बताता हूं। देखो क्या होता है, फर्स्ट मंथ में क्या होता है, हार्ट की हलचल सी है, मतलब फर्स्ट मंथ हो गया पूरा, उसके बाद हार्ट की हलचल होना स्टार्ट होती है। तो इसका मतलब ये क्या होता है, फर्स्ट मंथ में हुआ क्या, फर्स्ट मंथ में आपने देखा बेटा वहां पर हार्ट का हम एसएसएस्कोप से अपन चेक ही कर लेते हैं। सेकेंड मंथ में हम आप चलते हो तो उसके लिम्स वाले में आ जाता है। थर्ड मंथ में आप देखते हैं तो निश्चित है उसके पूरे एक जो जेनिटल एरिया है वो भी डेवलप्ड हो जाता है, उसके अलावा इंटरनल ऑर्गन भी डेवलप होता है। चौथे महीने में आपने देखा एनसीईआरटी ने स्पष्ट बता नहीं रखा है, पांचवें महीने में मोमेंट और सिर पे बाल आ जाते हैं, छठे महीने में आंखें खुल जाती है, और सातवें महीने में एनसीईआरटी ने बता नहीं रखा है, आठवें महीने में आपको मालूम है एनसीईआरटी ने बता, नौवें महीने में वो डिलीवरी के लिए तैयार हो जाता है। निश्चित ध्यान रखना बेटा, ये एनसीईआरटी की लाइनें हैं। और वैसे भी अगर ट्रिक से याद करना चाहें तो हम ऐसे भी कर सकते हैं कि जैसे मान लो हम किसी से सबसे पहले एक महीने तक कहीं बैठते हैं, कॉन्टेक्ट होता है, तो एक महीने में आपने देखा दिल की धड़कनें स्टार्ट हुई, एक महीने बाद में आपने उसको चेक कर लिया, दूसरे महीने में आप अपने आप के हाथ पांव जैसे फैलाना स्टार्ट करते हैं, तीसरे महीने में आपने देखा एनसीईआरटी ने दी भाई जैसे मान लो आपके पूरे इंटरनल ऑर्गन डेवलप्ड हो जाते हैं, जेनिटल एरिया डेवलप्ड हो जाता है, जेनिटल पार्ट है वो सारे डेवलप्ड हो जाते हैं। चौथे महीने में एनसीईआरटी ने देने रखा, पांचवें महीने में या हेयर्स और कौन सा दूसरा आपके सामने कौन सा आ रहा है उसका मूवमेंट स्टार्ट हो जाता है। छठे महीने में आईलिड्स या आंखें या पलकें आपको मालूम है खुल जाती है। सातवें महीने में आपको मालूम है क्या बताया नहीं है, आठवें महीने में एनसीईआरटी ने बताया नहीं, नौवें महीने में डिलीवरी के लिए तैयार हो जाता है। ध्यान रखना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डायरेक्ट आंसर जा रहा है फिफ्थ मंथ। उसके बाद देखो सॉल्यूशन का मतलब ये नहीं है हम उसी के बारे में बात करें बेटा, पूरा मालूम होना चाहिए। दंगल 10 के 10 में चारों ऑप्शन से आपको सारा मालूम होना चाहिए भाई। जैसे पहला आता तो कैसा होता, दूसरा ऑप्शन आया तो कैसा होता, थर्ड होता तो कैसा होता, फोर्थ होता तो कैसा होता। जैसे मान लो फिफ्थ मंथ में आपने देख लिया क्या हो रहा है, सिक्स मंथ में मैंने बताया क्या हो रहा है। तो बेटा इस प्रश्न में ही आप भाई दंगल के आप ये मान के चलो ये 10 दंगल है, आप इसको कितने कर सकते हैं, आप 40 दंगल कर सकते हैं बेटा। कैसे? प्रत्येक ऑप्शन से आप आंसर निकाल की कोशिश करेंगे कि अगर इसमें ऐसा होता तो आप सोचो कितनी चीजें आपको एक्स्ट्रा और याद हो जाती है। इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है, आप साथ साथ तैयारी रखें। यहाँ सिक्स मंथ में आपने देखा आई की स्टेज या आईलिड्स ओपन हो जाती है, आंखें खुल जाती है। फिर सेवन मंथ में बताया नहीं है, फोर्थ मंथ में स्पेशल बताया नहीं है। आप जैसे ही याद रखेंगे तो आपको मालूम रह जाएगा। और मैं समझता हूं कि गलत हुआ भी नहीं होगा बेटा। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से आया in MOET fertilized egg are recover at the cell stage, very most है। एमओईटी में निषेचित अंडों को कोशिकीय अवस्था में एकत्रित किया जाता है। एमओईटी का फुल फॉर्म मालूम होना चाहिए। एमओईटी में फुल फॉर्म क्या हुआ? मल्टीपल ओव्यूलेशन एम्ब्रायो ट्रांसफर। ये एनिमल हस्बेंड्री से प्रश्न आपको मालूम है। अब देखो यहां पर 8 से 32 कोशिका, एनसीईआरटी की लाइन है, टाइम वेस्ट करने से कोई फायदा नहीं है, ये भी आपका डेफिनेट सही गया होगा। फिर देखो नेक्स्ट बेटा आगे आया है समजात ऑर्गन। देखो इससे पक्का प्रश्न आता है, आप अच्छी तरह जानते हो होमोलोगस और एनालोगस से, डायग्राम से भी आता है और वैसे भी डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। तो देखो यहां क्या कह रहा है, dissimilar origin and dissimilar structure. देखो ये यही गलत हो गया, क्योंकि होमोलोगस में आपको मालूम है बेटा ओरिजिन आपको मालूम है क्या होता है, सेम। ओरिजिन क्या होगा यहां, सेम। और उसके बाद फंक्शन देखो यहां पर क्या होते हैं, सेम भी हो सकते हैं, उसके अलावा यहां पर डिसिमिलर के रूप में भी हो सकता है। और ये ऑप्शन कौन सा हुआ, उत्पत्ति समान और उसके बाद परंतु कार्य समान अथवा असमान। बिल्कुल 3 नंबर आंसर चला जाता है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें, आपको अच्छी तरह मालूम चल गया होगा। उसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट, यहां से आपने देखा, जैसे मैंने कहा डायग्राम से आ सकता है, अब इसको चेंज कर दिया। जैसे बोगनवेलिया का कांटा व कुकरबिटा का परतान निम्न में से क्या प्रदर्शित करता है। एनसीईआरटी का डायग्राम है बेटा, बोगनवेलिया और कुकरबिटा। अब देखो मान लो यहां पर थॉर्न है और यहां पर क्या है, ये टेंड्रिल। अब यहां पर क्या है कि thorn of bougainvillea and tendril of cucurbits represent. आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि स्पेशली ये किस रूप से होते हैं। देखो ओरिजिन हुआ है सेम, दोनों का ओरिजिन यहां पर क्या हुआ है सेम, और ये दोनों यहां पर देखो ये एक यहां सुरक्षा कर रहा है, ये चढ़ने का कर रहा है, इसका मतलब फंक्शन डिफरेंस आए, सेम भी हो सकते हैं। और ये एक दूसरे से क्या हो रहे हैं, ओरिजिन होने के बाद में डाइवर्ट हो रहे हैं, तो ओरिजिन सेम हो और वो दिशाओं में चले गए हैं यहाँ इस टाइप से। तो इसका मतलब देखो कन्वर्जेंट तो क्या होता है, वो आके यहाँ मिलते, तो इसका मतलब कन्वर्ट होते, ऐसा हो नहीं सकता। एनालोगस इसी से रिलेटेड होता है, इसलिए हो नहीं सकता। आपके पास आया डाइवर्जेंट या फिर होमोलोगस, इसका मतलब डाइवर्जेंट, यहाँ आंसर ही आ गया है, वो प्लास्टिक ऑर्गन से मतलब नहीं है। आपके पास आंसर कौन सा चला गया, थर्ड, इसका मतलब मैं ये समझूं कि ये भी आपका सही हो गया। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से वेरी इंपॉर्टेंट, देखो क्या कहा, एल एन जी ट्वेंटी is, आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि यहां से ये हर बार मतलब ए, ए, आता ही है, आपको मालूम है। तो यहां एल एन जी ट्वेंटी ये क्या है, ये आप जानते हैं एल एन जी ट्वेंटी एक हार्मोन निर्मित निर्मोचित आई यूडी है, ये इंट्रायूटेराइन डिवाइस के रूप में आपके सामने है, ज्यादा आपको जानकारी लेने की जरूरत ही नहीं है। हार्मोनल इंट्रायूटेराइन यहाँ यूट्राइन डिवाइस कौन सी है, एल एन जी ट्वेंटी, ये डायरेक्ट भी आ सकता है, इसलिए आप इसको याद रखें, फर्स्ट चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से आपके पास नेक्स्ट आया कि female who can not produced ovum but can provide suitable environment for the fertilization and further embryo development could be assessed by. Very most है बेटा ये भी, महिला जो अंडाणु उत्पन्न नहीं कर सकती, देखो उसमें ओवम नहीं बन रहा है, लेकिन निषेचन तथा भ्रूण के विकास के लिए उचित वातावरण दे सकती है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि देखो who can not produced ovum, ovum नहीं बन रहा, बाकी ये जितने भी सुटेबल एनवायरनमेंट है फर्टिलाइजेशन के लिए, एम्ब्रियो डेवलपमेंट के लिए, उसके पास ये सब चीजें उसके पास उपयुक्त विधि यहाँ है यहाँ पर, और वातावरण प्रदान भी हो रहा है, तो कौन सी विधि ऐसी है? तो देखो आपको मालूम है बेटा कि यहाँ पर गेमिट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर के रूप में आप इसका आंसर देंगे। भाई आपको चारों, मैंने कहा ना बेटा चारों ऑप्शन अच्छी तरह मालूम होना चाहिए। देखो VIDEO SOLUTION में हम चारों नहीं बता सकते, जो आंसर है उसके बारे में अपन चर्चा कर रहे हैं, तो आप बेटा अच्छी तरह ध्यान रखना, घबराने की जरूरत नहीं है। मैंने फिर कहा है कि दंगल चार का मतलब आप चालीस कर सकते हो, चारों ऑप्शनों से क्या क्या बन सकता है वो आप ध्यान रखो, इससे बाहर नहीं आने वाला है। अब देखो आपने देखा बेटा, जैसे मान लो मैंने कहा गेमिट यहां से दिया जाता है, क्योंकि गेमिट ही तो नहीं बन पा रहा, ओवम क्या है यहाँ, ओवम एक तरह से गेमिट है, और गेमिट को ही हम क्या करेंगे, ट्रांसफर करेंगे, इसलिए यहाँ पर क्या चला जाए। अब आपको नॉलेज आईसीएसआई का होना चाहिए, आईयूटी का होना चाहिए, जीआईएफटी का होना चाहिए, ये आपको मालूम होना चाहिए बेटा। नेक्स्ट देखो, अब देखो बेटा, ये आपको मालूम है कॉकरोच से लिया गया है कि कॉकरोच की संरचना में निम्न मिलान कीजिए। आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि यहां पर कॉकरोच के पूरे पार्ट्स हम देखते हैं। पहला है ओमेटिडिया। आप जानते हैं बेटा कि इसकी कंपाउंड आई होती है, और कंपाउंड आई में यूनिट को आप सिंगल को क्या बोलते हैं, यहां पर ओमेटिडिया बोलते हैं, यूनिट को उस कंपाउंड आई की, और आई हमेशा देखने का काम कर रही है। इसका मतलब आपको मालूम है, इसको यूं क्रॉस मत करवाना बेटा, सामने लिखना, यहां दो नंबर आपके पास आए क्योंकि विजन में हेल्प कर रही है ये। फिर आया ट्रोकेंटर। अब एक ट्रिक बताता हूं मैं आपको जिससे आप याद रखना कि कॉकरोच के लेग का सेगमेंट आ जाए तो, तो देखो कॉकरोच की यहां कॉकरोच की टांग फिट टनाटन। अब देखो यहां कोक्सा, ट्रोकेंटर, फीमर, यहां यहां टीबिया और टॉर्सस। आपको अच्छी तरह मालूम चल गया। सीरीज पूछता है कॉकरोच की टांग, फिटन टनाटन। अब देखो नाम आया ट्रोकेंटर, और ट्रोकेंटर आगे चलकर देखो किससे अट्रैक्ट हो रहा है, फीमर से। Fused with large and stout femur, ये बेहद तथा मोटी फीमर के साथ संयुक्त होता है। इसका मतलब बेटा चार यहां आंसर आ जाता है। फिर कोक्सा, अब देखो कोक्सा, मैंने कहा कॉकरोच की टांग, तो इसका मतलब आपको मालूम है ये उस थोरेकिक पार्ट से जुड़ा हुआ होता है आर्टिकुलेट, तो निश्चित है यहां पर आपके पास एक नंबर आ जाता है और यहां लिखा हुआ है articulate with the thorax part से, तो इसका मतलब ये वाला। और अब नेक्स्ट आया स्क्लेराइट्स, आप अच्छी तरह जानते हो फॉर्मेशन ऑफ द एक्सोस्केलेटन, और इसमें आपके पास कितना चला गया, तीन नंबर। अब आप मैच करवा लो बेटा किसमें, देखो मैंने तो इतना किया है, जब आपको ये मालूम चल गया कि ए में दो आ रहा है तो बेटा टाइम को आपको बहुत कीमती है, आपको अच्छी तरह समझना चाहिए कि टाइम बचेगा तो आप फिजिक्स को या अदर सब्जेक्ट को आप अच्छी तरह दे पाएंगे, क्योंकि मैंने तो चारों मिलाए हैं और देखो दो आप ए में सिर्फ एक में ही नजर आ रहा है। और इस टाइप के प्रश्न देखो सिर्फ बड़े दिखते ही हैं, ये बहुत हिंट मिलता है। अगर आपको एक भी सही आ रहा है उससे आप मैच करवाने की कोशिश करेंगे तो आगे आपको करवाना पड़ेगा ही नहीं बेटा। तो इसका मतलब आपके यहां से आंसर चला गया फर्स्ट नंबर, और यहां आपको अच्छी तरह मालूम है, फिर चार आगे, फिर आ गया एक, फिर आगे तीन, और आपको इसी में ही मिल रहा है और किसी में नहीं मिल रहा है। मैं समझता हूं ये आपका सही गया होगा। फिर देखो नेक्स्ट बेटा, यहां से आपके पास नेक्स्ट आता है पीढ़ी एकांतरण या मेटाजेनेसिस कौन से संघ का लक्षण है। वेरी मोस्ट है बेटा, ध्यान रखना, metagenesis is character of the phylum. आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा पीढ़ी एकांतरण, जैसे आपने नाम सुना कौन सा, एक तो मेडुसा और दूसरा नाम सुना कौन सा, पॉलिप। आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा ये सिलेंट्रेटा के रूप में होता है और ये अल्टरनेटिव फॉर्म से चलते हैं और इसी कारण से पीढ़ी एकांतरण या मेटास्टेसिस कहते हैं। रिजल्ट आपको मालूम है, मेडुसा एज ए सेक्सुअल है और ए पॉलिप्स स्टेप है एसेक्सुअल है, लेकिन रिजल्ट देखो एसेक्सुअल वाले पार्ट से सेक्सुअल और एसेक्सुअल से सेक्सुअल, देखो सेक्सुअल से एसेक्सुअल और एसेक्सुअल से सेक्सुअल, और ये क्रम चलता रहता है और इसे ही मेटाजेनेसिस का नाम दिया जाता है। और ये मेडुसा और पॉलिप बेटा किसमें प्रेजेंट होती है, सिलेंट्रेटा में। इसलिए आपको मालूम है सिलेंट्रेटा आपके पास दो नंबर वाले रूप में देखने को मिलता है सिलेंट्रेटा में, तो ये आंसर चला जाता है। और ये ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट है, वैसा नहीं आए तो ये ऐसा आ सकता है, आएगा जरूर, ध्यान रखिए बेटा। और चारों ऑप्शन के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। फिर देखो नेक्स्ट, यहां से आपके पास आया बेटा क्या कि what is the Common along silver fish, scorpion, crabs and honey bee. Silver fish में, बिच्छू में, केकड़ा और उसके अलावा कौन सा, मधुमक्खी में क्या समानता है? आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा। देखो आप कंपाउंड आई की बात करते हैं या पॉइजन ग्लैंड की बात करते हैं या मेटामॉर्फोसिस या कायांतरण की बात करते हैं, इनमें सब में अलग हो सकता है। जैसे बिच्छू विविपेरस के रूप में है तो यहाँ पर आपको मालूम है डायरेक्टली इंटरेक्ट हो रहा है, लेकिन समानता के रूप से ये सब के सब किस में आ रहे हैं बेटा, आर्थ्रोपोडा में। क्लासें आपको मालूम है अलग हो सकती है और है ही अलग क्या हो सकती है। और आर्थ्रोपोडा को आप बोलते हैं जॉइंटेड अपेंडेजेस। क्या बोलते हैं बेटा, जॉइंटेड अपेंडेजेस। और ये यहां पर प्रेजेंट है तो निश्चित है बेटा यहां से पहला ही आंसर चला जाता है, क्योंकि बाकी तो आपको मालूम है यहां डिफरेंट स्टेप आती ही है। किसी में सिंपल ऑसिली के फॉर्म में होता है, किसी में बिस ग्लैंड है ही नहीं और किसी में है, तो आपको मालूम है इससे फर्स्ट है जो सब में यहाँ मैच कर रहा है, समानता रख रहा है, और ये भी आपका सही हुआ है। नेक्स्ट देखो बेटा, ये फिर अपने क्लासिफिकेशन से आया कि क्लासिफिकेशन से आपको मालूम है तीन चार प्रश्न आते हैं, एक बेसिक कॉन्सेप्ट से, एक इनवर्टिब्रेट से आ जाता है, एक वर्टिब्रेट से आ जाता है, और वर्टिब्रेट और कॉर्डेट या हेमिकॉर्डेट को मिक्स करके भी पूछ लिया जाता है। घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत इजी प्रश्न है। देखो ये क्या कह रहा है, how many animals given in the box, box में दिए हुए हैं, ये बॉक्स है, belong to the group another urochordate. बिल्कुल अच्छी तरह देखो, देखो बॉक्स में दर्शाए गए जंतुओं में से कितने यूरोकॉर्डेटा छोड़कर किसी अन्य समूह में रखे गए हैं। अब वो कोई भी समूह हो सकता है, आप ध्यान रखना। यूरो में एक एग्जांपल देता हूं, यहां ट्रिक बताता हूं, यूरोकॉर्डेटा, और यूरोकॉर्डेटा का नाम आते ही आप करेंगे सैड। क्या? सैड। याद रखना सैड, बड़े दुख की बात, ये से मान लो आप। क्यों यूरोकॉर्डेटा मतलब आपको मालूम है ये पूंछ वाले पार्ट की बात कर रहा है, और उसी में ही आपको मालूम है वो एक तरह से पार्ट प्रेजेंट होता है, और उसमें सैड में कौन आता है? देखो अब एस बराबर क्या हुआ यहां पर, देखो सल्फर, डी फॉर डोलेनियम और ए फॉर एसिडिया। अब देखो एस ए और डी, ये तो यूरोकॉर्डेटा के, इसको छोड़कर कौन से, तो बेटा आपको मालूम है, है या चुड़ैल मछली या पिक्सीन, आप अच्छी तरह जानते हो ये अलग हो गई है, वेंक्योस्टोमा अलग हो गया है, सेकोग्लोसस अलग हो गया है, हेमिकोडेटा, इसका मतलब तीन यहाँ पर ऐसे है जो अलग है। घबराने की जरूरत नहीं है, आप ठीक से याद रखेंगे तो आपको मालूम चल ही जाता है बेटा। नेक्स्ट देखो यहाँ पर, उसके बाद बेटा यहां आया, निम्न में से कौन सा कथन लारीय एमाइलेज के लिए सत्य है? ये बेटा डाइजेस्टिव सिस्टम से आपको मालूम है कि which of the following statement is true about the salivary amylase. बहुत अच्छे से ढंग से पढ़ के आंसर देने चाहिए इन प्रश्नों में, घबराना नहीं चाहिए, बहुत इजी होते हैं, बिल्कुल एक कंसंट्रेट होकर आप इसको पढ़े। पहला कह रहा है मुख गुहा के साथ साथ ग्रहणी में क्रिया। देखो सैलिवरी एमाइलेज, भाई ग्रहणी नाम आ गया तो इसका मतलब ड्यूडेनम तो हो ही नहीं सकता, Act in buccal cavity तो ठीक है, as well as in duodenum, गलत हो गया है। इसने पूछा है कौन सा ट्रू स्टेटमेंट, इसका मतलब पहला तो रॉन्ग हो गया है। दूसरा कह रहा है it act as optimum pH 6.8, 100% आपको मालूम है स्टार्च ये जब सैलिवरी एमाइलेज है वो 6.8 पर काम करता है। तीसरा क्या कह रहा है कि यहां ये सही हुआ, ये रॉन्ग हुआ। फिर ये भोजन में संपूर्ण स्टार्च को डाइसेकेराइड, बेटा आपको मालूम है सैलिवरी ग्लैंड में केवल 30% स्टार्च का ही डाइजेशन होता है, इसलिए ये भी आपके पास क्या हुआ, गलत हुआ है, क्योंकि यहां आपका आंसर गलत हो गया, क्योंकि break down the starch of food into the क्या कह रहा है, डाइसेकेराइड। ओल देखो इतना सा वर्ड लिखा है, हाँ यहाँ 30% आ जाता तो आप सोचते, लेकिन यहां पर आपको मालूम है ये रॉन्ग हो गया है, ये रॉन्ग हो गया है। उसके बाद में the chemical process of digestion in यहाँ initiate in the cavity by its hydrolytic action, बिल्कुल सही बात है। यहां पर आपको मालूम है पाचन की रासायनिक प्रक्रिया मुख्य हुआ और इसकी जल अपघटनीय क्रिया द्वारा प्रारंभ होती है, बिल्कुल सही है भाई। यहां पर फिजिकल डाइजेशन भी हुआ है और 30% स्टार्च के डाइजेशन से केमिकल डाइजेशन भी हुआ है, और फिजियोकेमिकल प्रोसेस आप अच्छी तरह जानते हैं। इसका मतलब यहां पर बी और कौन सा डी सही गया है, ऑप्शन में बी और डी थर्ड नंबर पे, इसका मतलब इसका आंसर थर्ड चला जाता है। फिर देखो बेटा नेक्स्ट यहां से आया बेटा, ये आपके हिस्टोलॉजी से प्रश्न ले लिया गया, यहां पर देखा गया, आपको अच्छी तरह मालूम है एनसीईआरटी से बिल्कुल भी एक भी लाइन बाहर नहीं है बेटा, लाइन टू लाइन आपको मिलेगी, बस आपको हिम्मत रखनी है, हिम्मत नहीं हारनी है, और ध्यान रखे नंबर ऊपर नीचे होते रहते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। पहले आपको मालूम है कई स्टूडेंट ऐसे रहे हैं जो बिल्कुल साढ़े तीन सौ, चार सौ या पाँच सौ तक चलते हैं और फिर वहां अपने CLC में ही 650 के आसपास पहुंच जाते हैं। ये है CLC की सबसे बड़ी विशेषता, ठीक है ना। तो ये तो सोचने की जरूरत नहीं है कि नंबर कम आ रहे हैं सिलेक्शन नहीं होगा, बस आप दंगल को तरीके से तरीके से एक एक फिजिक्स केमिस्ट्री जूलॉजी बॉटनी को सही तरीके से डील करें तो आप निश्चित है सफलता आपको मिलेगी। अब देखो यहां से क्या कह रहा है, उपकला उत्तक यहां सेक्रेशन और अवशोषण में सहायक है। एनसीईआरटी की लाइन है, यहां एनसीईआरटी में लिखा हुआ स्तंभाकार, क्या लिखा है, स्तंभाकार, यहां पर उपकला उत्तक सेक्रेशन व अवशोषण में सहायता करता है। आपको मालूम है पेज नंबर 101 पर सेकंड पैराग्राफ में आप देखते हैं थर्ड लाइन पे ही आपको इस प्रकार से मिल जाता है कि स्तंभ का मतलब थर्ड फोर्थ फिफ्थ जो है वहां से आप देखेंगे तो पूरी लास्ट तक आपको मिल जाएगा, तो इसमें घबराने की जरूरत नहीं है, ये लाइन है यूं की यूं। स्तंभ उपकला का सेक्रेशन यहाँ अवशोषण में सहायक होता है तथा ये स्पेशली आपको मालूम है आंत्र के स्तर में। अब वहां पर आप देखो ये क्या है, columnar epithelial involve the secretion and absorption and found in the lining of intestine. बिल्कुल आपको पक्का मालूम है, मैंने कहा सबका मालूम होना चाहिए। तो देखो सबसे पहले आपको मालूम है इस ये किसमें आ सकता है, तो इसे बोलते हैं सक्की बीबी हंसली। क्या बोलते हैं? सक्की बीबी असली। अब देखो कैसे याद रखेंगे आप, ये एनसीईआरटी के 101 नंबर के पेज पर सेकंड पैराग्राफ में फर्स्ट लाइन और दूसरी लाइन में मिल जाता है स्क्योमस। सक मतलब स्क्योमस, बीबी मतलब ब्लड वेसल्स और एयर सेक ऑफ लंग्स। अब इसका मतलब ये तो यहां होना ही नहीं था। फिर दूसरा क्यूबोइडल, आपको मालूम है यहाँ inner surface of fallopian tube, वहां सिलिएटेड लिखा हुआ है 101 नंबर के उसी लास्ट पे, लास्ट लाइन पे आप पढ़ेंगे तो वहां पर सिलिएटेड एपिथेलियल पार्ट के रूप में फेलोपियन ट्यूब और ब्रोंकियल्स का एग्जाम्पल दिया जाता है। इसका मतलब ये भी यहां पर रॉन्ग हो जाता है। और कंपाउंड एंड ड्राई स्किन, तो आप जानते हैं वहां पर भाई ये सेक्रेशन और एब्जॉर्बेशन में हेल्प करता है, तो ये वैसे नहीं आना है। और यहां पर आप, आपको मालूम है ये अलग ही हो गया है, तो इसका मतलब आंसर आपको सबके बारे में मालूम होना चाहिए। मेरा मतलब ये है, आप ये नहीं है कि आ, सिर्फ इसी के बारे में सोच के रह जाएं। देखो एक प्रश्न दंगल का आपका चार प्रश्न को सोल्व करवाता है, इसलिए ध्यान रखें, घबराने की जरूरत नहीं है, आप तरीके से देखें। और जूलॉजी बॉटनी में और केमिस्ट्री में ये मान के चलो आप जूलॉजी बॉटनी 360 में से 360 और उधर 180 नंबर, फिजिक्स में मान लो आप 160 नंबर भी अगर मान लो कवर करते हो तो भी बहुत अच्छी से अच्छी कॉलेज मिल जाती है बेटा, घबराने की जरूरत नहीं है। फिर उसके बाद देखो नेक्स्ट, यहां से टिश्यू से ही है, ये डायग्राम दे दिया। देखो एनसीईआरटी की हर चीज इंपॉर्टेंट है, मैं तो कहता हूँ साइंटिस्ट का भी अगर नाम है और उससे रिलेटेड कोई डिस्कवरी है या फोटो दी हुई है वो भी तुम्हें मालूम होनी चाहिए बेटा। देखो क्या है, यहां से दिया गया निम्न चित्र को यहाँ क्या दर्शा रहा है या ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, आप अच्छी तरह जानते हो एनसीईआरटी का डायग्राम है। देखो एल्वुलर कनेक्टिव टिश्यू ये हो नहीं सकता, क्योंकि एल्वुलर कनेक्टिव टिश्यू में आपको मालूम है बेटा ऐसे फाइब्रोब्लास्ट होते, फिर यहाँ से आपको मालूम है यहाँ मैक्रोफेजेस होती, मास्ट सेल होती, इसके अलावा आपको मालूम है बेसोफिल सेल्स होती, ये चीजें आती तो आप सोचते। फिर फैटी वाले में आपको मालूम है इस प्रकार के रूप में आपको मालूम है यहाँ पर इस प्रकार के रूप अगर नजर आते तो ये फैटी वाला पार्ट होता। फिर आपके पास बोन्स और यहाँ दो प्रकार की स्टेप में पहचानना। आप देखो यहाँ कॉन्ड्रोसाइट्स के रूप में आप जानते हैं ये वाला स्ट्रक्चर आपको दिखता है, और वहां देखो हेविसियन कैनाल का प्रेजेंट होना, वॉल्कमैन कैनाल का प्रेजेंट होना, ये स्पेशली एक बोन्स मेम्बर्स की करेक्टर होता है। ये डायग्राम आप जानते हैं, एनसीईआरटी का पेज नंबर आप देखेंगे वहां पर आपको बिल्कुल स्पष्ट कार्टिलेज का डायग्राम इसके नीचे हुआ मिलेगा। इसका मतलब थर्ड आंसर चला जाता है, घबराने की जरूरत नहीं है आपका। अगर मान लो गलती से इसको बॉन्ड भी करिए है तो आगे से थोड़ा ध्यान रखना, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से बेटा आंसर आया। अगला कह रहा है कॉकरोच के भोजन को पीसने का कार्य करता है। वेरी सिंपल है, आप ये मत सोचना कि इतना इजी बना दिया गया बेटा, इससे पहले आपको मालूम है टब भी बनाया है, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है। 10-15 प्रश्न तो आपको मालूम है बेटा पूरे पेपर में सब करने के लिए भी आते हैं, इसलिए ये टाइम भी बचाते हैं, तो इसमें आपको मालूम है टाइम खराब ही नहीं करना है, गिजार्ड आंसर चला जाता है पेशनी। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट, यहां पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी मोस्ट है। क्या कहा? One of the digestion juice that lack of any digestive enzyme. आपको मालूम चल गया होगा कि लैक ऑफ एंजाइम का नाम आया है तो इसका मतलब लीवर से रिलेटेड पॉइंट है। But add to digestion of fat and the absorption of fat solution vitamin is very very most. बहुत अच्छा और न्यू पैटर्न से बनाया है। ऐसा पाचन रस जिसमें पाचक एंजाइम नहीं होते हैं, लेकिन वसा के लिए, मतलब इमल्सिफिकेशन ऑफ द फैट और वसा के घुलने वाले विटामिन। अब देखो विटामिन याद रखना बेटा, विटामिन में आपको मालूम है दो होते हैं। एक तो जैसे आपने कहा कि फैट सोल्यूबल है, अब जैसे किसी का सिर दर्द कर रहा हो तो घी की मालिश की जाती है तो ठीक हो जाता है, गाय की घी, बाबा रामदेव बोलता है ऐसे, तो आपको मालूम है यहां पर आप जानते हैं और होता भी है। तो हेडेक आपको वैसे हेडेक याद नहीं रखना, फैट सोल्यूबल कौन सी हुई, ए डी ई के, ऐसे याद रखना है। और वाटर सोल्यूबल में आपको मालूम है कौन कौन सी आ गई। आपको बिकासुल कैप्सूल लेना है तो निश्चित आप पानी के साथ लेंगे, आप नींबू पानी बनाएंगे तो पानी के साथ बनाएंगे तो सी, तो ये होते हैं वाटर सोल्यूबल। ये आपके केमिस्ट्री वाले पोर्शन में भी है, बायोमोलिक्यूल्स वाले में, तो आपको मालूम होना चाहिए, यहाँ नहीं तो वहां काम में आएगा। दोनों विटामिन फैट सोल्यूबल कौन सी है और वाटर सोल्यूबल कौन सी है, इसका मतलब इसका एब्जॉर्बेटिव पार्ट होता है। अब आप जानते हैं बेटा कि इमल्सिफिकेशन यहाँ बाइल जूस के रूप में हो जाता है, वहां पर मिसेली और काइलोमाइक्रोन के रूप में बनता है। तो देखो ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आंसर चला गया पित्तरस या फिर बाइल जूस, आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा। अब चारों का नॉलेज होना चाहिए, ऐसा नहीं है इस पेपर को करके आप छोड़ देंगे बेटा। देखो इसमें आपको सल्कस एंटिकस के बारे में मालूम होना चाहिए, जठर रस होता है गैस्ट्रिक जूस, वो उसके बारे में मालूम होना चाहिए, पैंक्रियाटिक जूस है उसके बारे में मालूम होना चाहिए। आपने चार क्वेश्चन तैयार कर लिए, इससे बाहर आना नहीं है, ये निश्चित है। इसका मतलब आगे देखो बेटा, नेक्स्ट आया बेटा एनसीईआरटी की यूं की यूं लाइन उठाई हुई है, आपको मालूम है the maximum volume of air is a person can breathe after forceful expiration is. आपको अच्छी तरह मालूम है बलपूर्वक निःश्वसन के बाद, जैसे मान लो वह अधिकतम मात्रा जो कि एक अंतः श्वसित कर ली गई ऐसी क्षमता को या कैपेसिटी को क्या बोलेंगे? देखो वाइटल कैपेसिटी। और वैसे मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूं, एनसीईआरटी में आप एक वॉल्यूम और कैपेसिटी देखते हैं और मैक्सिमम का जो नाम आता है, जो शब्द आता है, वो केवल आपको वीसी में मिलेगा या वाइटल कैपेसिटी में मिलेगा, इसलिए आपको ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। कुछ ट्रिक्स भी आप यूज ले और टाइम बचाए। और ये एनसीईआरटी का यूं का यूं पैराग्राफ उठा के दिया हुआ है, ध्यान रखें आप। नेक्स्ट देखो बेटा, लेकिन नॉलेज सबका होना चाहिए, आरवी क्या है, प्लस टीवी क्या है, फिर फंक्शनल यहाँ पर ये रिजर्व कैपेसिटी क्या है, आप अच्छी तरह मालूम होना चाहिए। क्योंकि देखो मैं इतना नहीं यहाँ पर भाई मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता, क्योंकि अपने पास से और भी पेपर में क्वेश्चंस है उनको भी सॉल्व करना है, और, और भी आपके पास से चीजें हैं जो आप करेंगे, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए बेटा चारों के बारे में। बस थोड़ा सा मैं हिंट दे देता हूँ। देखिए रिजर्व वॉल्यूम है जो कि आदमी में आपको मालूम है, ये स्पायरोमीटर से याद नहीं कर सकते हैं, प्लस एफ आर सी है, ये स्पायरोमीटर से याद नहीं कर सकते क्योंकि ये आपको मालूम है आर वी प्लस यहाँ ई आर वी होता है तो आर वी के कारण नहीं कर सकते हैं। टोटल लंग्स कैपेसिटी है उसके द्वारा याद नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसमें भी तो आर वी आ गया है, तो आर वी स्पायरोमीटर से याद नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपको मालूम है आदमी में स्पेशली इसका प्रेजेंट होना किस लिए माना गया है, क्योंकि यहाँ पर यहाँ नेगेटिव पल्मोनरी प्रेशर बनाने के लिए यह आवश्यक होती है आरवी, और ये डेथ होने पे ही निकलती है, इसलिए आरवी बाहर नहीं निकलती है, स्पायरोमीटर से चेक नहीं होती है। टाइडल वॉल्यूम आपको मालूम है 500 एमएल के आसपास होती है, 500 एमएल, और इसका डेड स्पेस 30% होता है। फ्रैक्शनल मैं आपको बता ही चुका हूं, ऐसे करके सबका मालूम होना चाहिए। लेकिन यहां पर ये जो लाइन है maximum volume of air person can be breathe after the first expiration is vital, मतलब 2 नंबर का आंसर चला जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न आएगा, ध्यान रखना बेटा। अब देखो नेक्स्ट, यहां से पूछा गया बेटा क्या निम्न में से कौन सा रोगाणु सामान्य छोटी आंत में दूषित भोजन व पानी के द्वारा होता है तथा रक्त द्वारा अन्य अंगों में चला जाता है? बिल्कुल, which of the following pathogen generally enter in a small intestine through the contaminated food and water, the migrate to other organs through the blood. आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा, जब ये स्मॉल इंटेस्टाइन वाला और जब दूषित जल और भोजन से जा रहा है, आपने टाइफाइड मैरी का नाम सुना है, साल्मोनेला टाइफी का नाम सुना है, उसकी एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ है, तो इसका मतलब साल्मोनेला टाइफी के रूप में आपको जाना जाता है। नॉलेज आपको सबका होना चाहिए, मैं पहले कह चुका हूं एंटमीबा हिस्टोलिका के द्वारा क्या होता है, प्लाज्मोडियम के द्वारा क्या होता है, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा के द्वारा क्या होता है। एक प्रश्न आपके चार सॉल्व करता है, इसलिए आप उस पर ही नहीं जाए केवल, क्योंकि आप ये देखो यंग जीतने जा रहे हो, आप फर्स्ट रैंक लेना जा रहे हो, तो इसका मतलब इसके लिए आप हर तरीके से चारों तरह से आप चौकन्ने रहें। जैसे अपन कहें कि दाएं बाएं ऊपर नीचे किधर से भी पॉइंट बने तो अपना गलत नहीं हो। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से आपके पास पूछा गया, यहां blood vessels carries carrying blood from the lungs to heart. बेटा देखो ये मान लो हार्ट है, आपको मालूम है ये यहां पर जस्ट, और ये मान लो आपके पास कौन है, लंग्स है। अब यहां से यहां पर जो ब्लड आ रहा है प्लस यहां से यहां जो ब्लड जा रहा है, इसी का रिलेशन होता है। अब वो कह रहा है blood vessels carries blood from the lungs to heart. देखो यहां हार्ट से जाता है तो इसका नाम होता है कौन सा, आर्टरी, और यहां अगर हार्ट के पास आ रहा है तो वो है वेन, चाहे वो सुपीरियर वेना के हो चाहे इंफीरियर वेना के हो, लेकिन लंग्स के साथ रिलेशन होता है उसका नाम क्या हो गया, पल्मोनरी। और ये अपवाद भी है। देखो यहाँ इंप्योर ब्लड आता है, फिर यहाँ से इंप्योर ब्लड जाता है, इसका मतलब यहाँ पर ये पल्मोनरी क्या है, आर्टरी, और ये है प्योर ब्लड आया और यह वेन के द्वारा इसमें गया तो यह है पल्मोनरी वेन। और ये साफ कह रहा है फेफड़ों से हृदय तक रक्त लाने वाला पार्ट कौन सा हुआ, तो पल्मोनरी वेन हुआ है जिसमें प्योर ब्लड होता है बेटा, इंपॉर्टेंट है, आपको मालूम चल गया। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से आपके पास है बेटा क्या कि cardiac output not be increase by, ये भी इंपॉर्टेंट है, हृदय निकास को नहीं बढ़ाया जा सकता। आप जानते हैं कार्डियक आउटपुट सीओ बराबर क्या होता है, यहाँ हार्ट रेट आता है प्लस यहाँ पर क्या आता है, स्ट्रोक वॉल्यूम आता है। ये तो न्यूमेरिकल आए तब आपको सोल्व करना है, ये एक्स्ट्रा बता रहा हूं मैं। इसमें डायरेक्टली आप देखो सिंपैथिन बिल्कुल बढ़ाएगा, यहाँ पर एडेनल्स आपको बढ़ाएगा, क्योंकि आपको मालूम है ट्रेकिकोडिया स्टेज यहाँ पर हो रही है। खुशी के दौरान आपको मालूम है ट्रेकिकोडिया ब्रेडी को यहाँ पर परानुकंपी जो पार्ट होता है वो होता है, और पैरासिम्पैथिक सिग्नल्स हमेशा ये कभी भी इंक्रीज नहीं करते हैं, इसलिए चार नंबर आंसर चला जाता है। नॉलेज आपको सबका होना जरूरी है। फिर देखो नेक्स्ट बेटा, यहां से बेटा आया क्या, ये बाकायदा डिजीज वाले से लिया गया है, एनसीईआरटी की लाइन है, आपको मालूम है, धमनियों की भित्ति में कोलेस्ट्रॉल लवण। अब देखो जरूरी नहीं है यहाँ वसा लिखा हुआ होता या अदर पार्ट, देखो कोलेस्ट्रॉल का नाम आ गया, फिर उसके बाद में आपको मालूम है यहाँ डिपोजिशन के रूप में साल्ट आ गए हैं, तो यहाँ उसके कारण क्या हुआ, उसकी थिकनिंग तथा हार्डनेस यहाँ पर बढ़ गई है, तो वो डिपोजिशन क्या कहलाता है बेटा, एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ है, इसे बोलेंगे कौन सा, यहाँ पर एथेरोस्क्लेरोसिस आपको मालूम है, इसे स्त्रियों कांठी लकड़ी जैसी है ना, कठोर टाइप में कांठी, मतलब यहाँ एथे क्या नाम है, देखो एक आर्टियोस्क्लेरोसिस और एक कौन सा होता है एथेरोस्क्लेरोसिस। अब दिख ही रहा है तो आपको मालूम है एनसीईआरटी में नाम ही इसी का है, तो बेटा इसका आंसर फर्स्ट चला जाता है। देखो बेटा नेक्स्ट कौन सा आता है, यहां से आया, ये अपने इसके सिस्टम से या किडनी से लिया गया है कि प्रत्येक किडनी जो होती है उसका स्तर कैसा होता है। तो यहां पर each kidney is located at the level of, निम्न स्तर पर स्थित होती है। तो आपको मालूम है बेटा, जैसे मान लो ये हमारी बैकबोन है और ये टी ट्वेल्व है और ये एल वन, एल टू और एल थ्री तक आपको मालूम है ये लगी हुई होती है। ऐसा ऑप्शन कौन सा है, तो आपको मालूम है टी ट्वेल्व इसमें कहीं है ही नहीं। तो थोड़ा सा ध्यान देना है बेटा, क्योंकि आपको मालूम है C seven, T twelve, L five, S one और सी ओ वन, ये आपको मालूम है अपनी वर्टिब्रे का क्या है, फॉर्मूला है। अब टी ट्वेल्व ही तो होता है, तो अंतिम हम थोरेकिक पार्ट को टी ट्वेल्व ही कहेंगे एंड थर्ड लुम्बर पार्ट, तो इसका मतलब last thoracic and two third lumbar vertebrae answer four चला जाता है। फिर देखो ये भी याद रखना इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखो नेक्स्ट कौन सा आया, अब ये अपने जेनेटिक्स में देखो क्या है, 44 प्लस एक्स जीरो रिप्रेजेंट, मतलब 44 और एक्स जीरो क्या दर्शाता है या किसे दर्शा रहा है। आप जानते हो बेटा डाउन सिंड्रोम है तो 21वें क्रोमोसोम्स में ट्राइसोमी होती है, तो ये तो यहाँ होता नहीं है क्योंकि यहाँ तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स बढ़ ही जाते हैं सैंतालीस। जैकब सिंड्रोम, इसे आपराधिक सिंड्रोम बोलते हैं, इसमें वाई वाई की स्टेज आ जाती है तो इसमें भी बढ़ा हुआ ही नजर आता है। फिर टर्नर सिंड्रोम आपको मालूम है एक्स जीरो, यहाँ पर किसी प्रकार का कोई गेमिट नहीं बनता है, सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर नहीं आते हैं, तो ये टर्नर सिंड्रोम यहाँ आंसर चला जाता है। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में आपको मालूम है एक्स, यहाँ एक्स वाई की स्टेज आती है, तो इसका मतलब इसमें भी संख्या बढ़ी हुई है, इसका मतलब आंसर आपके पास कौन सा चला जाता है, थर्ड। इंपॉर्टेंट है बेटा, ध्यान रखना। नेक्स्ट पॉइंट देखो बेटा क्या होता है, यहां से आया बेटा कि ये भी इंपॉर्टेंट है, वेरी मोस्ट है, गैलेनॉइड कैविटी किससे रिलेटेड है या कंसर्न है? The glenoid cavity is concerned with, देखो बेटा यहाँ एसिटेबुलर कैविटी आ, आ भी सकता है, वो भी आ जाए, या गैलेनॉइड कैविटी आ जाए, आने के चांस हंड्रेड परसेंट है, ध्यान रख लेना इस चीज का। तो यहाँ पर कौन सा है? पेक्टोरल गर्डल, ये वाला आंसर चला जाता है। देखो कैसे, आपको मालूम है ये स्केपुला पार्ट है और यहाँ वाले पार्ट पर यहाँ ये केविटी प्रेजेंट, और इसमें आपको मालूम है अपना ह्यूमरस वाला सिर फिट होता है, तो ये केविटी का नाम क्या है? तो इस वाले पार्ट को आपने क्या नाम दिया? एज ए पेक्टोरल। और यहाँ आपको मालूम है क्लेविकल स्टेप चलता है, तो यहाँ से ये केविटी का नाम पूछा जा रहा है किससे रिलेटेड है, तो पेक्टोरल पार्ट से रिलेटेड है। अंश मेखला, अंश मीन्स कंधा, कंधे वाले पार्ट से ये रिलेटेड होती है जिसमें इसका सिर फिट होता है ये, और ये कौन सा ह्यूमरस वाला पार्ट है, ध्यान रखना ये भी इंपॉर्टेंट है। और अगर मान लो यहाँ एसिटेबुलम केविटी आती तो पेल्विक से आंसर चला जाता, क्योंकि आपको मालूम है हिप बोन में यहाँ केविटी जो होती है जहाँ फीमर का हेड यहाँ फिट हो रहा है, तो इसका मतलब इस वाले का नाम क्या है? एसिटेब्यूलम। तो इसका मतलब आपको चारों जो भी पार्ट है नॉलेज होना चाहिए। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से आपके पास आया बेटा क्या निम्न में से कौन सा पेशीय संकुचन हेतु ऊर्जा का सोर्स है? वेरी सिंपल है कि which of the following is the source of energy muscles contraction. आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि मसल्स कॉन्ट्रैक्शन में देखो आप मालूम है सीरीज, जैसे मान लो आप फर्स्ट देखते हैं, फिर सेकंड देखते हैं, फिर थर्ड देखते हैं, फिर फोर्थ देखते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, जैसे मान लो pre formation for the cross bridge, यहाँ आते ही क्रॉस ब्रिज बन जाता है, यहाँ आके वहां स्लाइडिंग हो जाती है, यहाँ breaking of the cross bridge हो जाता है। वो डायग्राम एनसीईआरटी का तुम्हें याद है बेटा। अब आपको मालूम है यहाँ पर ये मैकेनिज्म जो चल रही है या मसल्स कॉन्ट्रेक्शन हो रहा है, तो इसके लिए आपको मालूम है ना यहाँ, यहाँ एटीपी जो रिएक्ट होता है plus ADP plus inorganic phosphate में, तो इसका मतलब एनर्जी के लिए कौन काम कर रहा है, तो यहाँ एटीपी काम कर रही है। याद रखिए बेटा, इंपॉर्टेंट है, ये वाला भी याद है और ये वाला भी याद रखिए। नेक्स्ट देखो, यहाँ आपसे पूछा गया बेटा क्या कि यहाँ उत्सर्जी पदार्थ के संदर्भ में कौन सा सम्मिलित है, कौन सा, which of the following is the correct match in the term of excretory product. आप जान, जानते हैं बेटा ये लास्ट पैराग्राफ एनसीईआरटी का जो कि अदर ऑर्गन के रूप में एक्सक्रीटरी पार्ट कौन कर सकता है, वेरी मोस्ट है। मैंने कहा ना कभी भी जैसे कि मान लो ऐसे क्रॉस नहीं करवाना चाहिए, ये ऐसे क्रॉस करवा दिया या ऐसे करवा दिया या ऐसे, हो सकता है बाई चांस कभी गलत लग जाता है, आपको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए कैसे होगा। देखो बेटा लीवर नाम आया, लीवर में ड्रग्स प्लस डिग्रेडेड स्टेरॉइड हार्मोन, बिल्कुल ऐसा कैसा एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, इसका मतलब पहले में क्या आया डी। फिर उसके बाद में स्वेट ग्लैंड, प्लस पसीने में क्या आते हैं, देखो लैक्टिक एसिड है, एनएसीएल प्लस यूरिया, इसका मतलब आप जानते हैं बेटा यहां पर ए आ जाता है। फिर देखो सेबिसियस ग्लैंड जिसमें हाइड्रोकार्बन्स प्लस वैक्स है, इसका मतलब ये यहाँ से आंसर आ गया। लंग्स है तो बेटा 200 ml पर मिनट यहाँ से एक्सक्रीट की जाती है। न्यू डाटा है, पूरा याद रखना, सीधा भी आ सकता है, मैंने यहाँ जोड़ दिया है। अब देखो डी यहाँ पर ए, उसके बाद बी और सी किसमें आंसर गया। देखो सबसे पहले आपने देखा, पहले में आपके पास डी गया, फिर दूसरे में आपके पास ए गया। अब देखो डी ए, फिर उसके बाद में आपके पास बी गया और सी गया। इसका मतलब आपके पास आंसर कौन सा चला गया बेटा, थर्ड आंसर चला जाता है। और मुझे उम्मीद है सही भी किया होगा। ध्यान रखिए, एक भी पॉइंट नहीं छोड़े बेटा, एनसीईआरटी का बहुत जरूरी है, आप ध्यान रखें। फिर देखो नेक्स्ट बेटा, यहां से पूछा गया दो सटे हुए माइलिन आवरण के मध्य पाए जाने वाले अंतराल को क्या कहा जाता है? The gap between the two adjacent myelin sheath is termed. ये आपको मालूम है बेटा, नर्व सिस्टम से लिया गया है। मान लो ये हमारे साइटोन, ये यहाँ पर डेंड्राइट पार्ट है, फिर यहाँ से आपको मालूम है टीलोडेंड्राइट पार्ट आए हैं, और यहाँ आपको मालूम है ये रेनवियर के बीच बीच में आपके पास यहाँ माइलिन शीथ का पार्ट प्रेजेंट है। ये पूछ ही रहा है कि क्या कि दो सटे हुए माइलिन आवरण, ये दो माइलिन आवरण है, इनके बीच में जो अंतराल होता है, ये गैप होता है, इस गैप को किस नाम से जानते हैं? तो इसका नाम हुआ नोड ऑफ रैनवीर के नाम से जाना जाता है। ये रैनवियर के संधि स्थल माने जाते हैं। इसका मतलब यहाँ आंसर कौन सा चला गया बेटा, थर्ड आंसर चला जाता है। ये बिल्कुल आपका सही हुआ होगा। यहां से आया है, मस्तिष्क का कौन सा भाग ताप नियमन, परासरण नियमन और एएनएस को कंट्रोल करता है? आपको मालूम है थर्मो रेगुलेशन के रूप में, बॉडी टेम्परेचर, ऑस्मो रेगुलेशन में, यहाँ एएनएस कंट्रोल में कौन काम करता है बेटा? अच्छी तरह मालूम है, हर बार ये प्रश्न घुमा फिरा के पूछा जाता है, तो हाइपोथैलेमस है। अब आपको मालूम है हाइपोथैलेमस से अगर मान लो किसके साथ, एमिगडेला के साथ, हिप्पोकैम्पस के साथ जुड़ जाता है, तो ये लिम्बिक सेक्टर, उसमें लिम्बिक लोब में या लिम्बिक सिस्टम में काम करता है, जो कि एक सेक्सुअल बिहेवियर के रूप में काम करता है। ये भी आपको मालूम होना चाहिए। नेक्स्ट देखो बेटा, आपने देखा the phobia आंख में उपस्थित एक पीले रंग के धब्बे के केंद्र में स्थित जिसे कहते हैं। आपको मालूम है कि fovea is the eyes is central in the yellow pigment spot. देखो बेटा, आपको अच्छी तरह मालूम है ये हमारा लेंस है, यहाँ पर सस्पेंसरी लिगामेंट प्रेजेंट है, उसके बाद में यहाँ पर आपको मालूम है सिलेरी बॉडी जो कि आगे चलकर आए इसके रूप में, यहाँ पर सिलेरी बॉडी के रूप में ये कोरोइड पार्ट जैसे आपको मालूम है। अब उसके बाद अंदर आप रेटिना वाले पार्ट में आते हैं, तो यहाँ पर जैसे मान लो ये पीले स्पॉट के रूप में बात कर रहा है क्या कि यहाँ और सेंट्रिया फोवेलिस पार्ट जहाँ एक्यूट विजन बनता है, आप अच्छी तरह जानते हैं यहाँ से एक्यूट विजन बन जाता है, तो ये अपने को मालूम चला। Fovea is the eye is the central pith of the yellowish pigment spot, it is called. तो इसका नाम है, येलो का मतलब यही होता है बेटा, क्या एक तरह से ल्यूटियल स्टेज है, तो इसका मतलब मैक्यूला ल्यूटिया जो है वो यहां से आंसर ले लेता है, क्योंकि ये पीले रंग के धब्बे के रूप में यहाँ पर प्रेजेंटर। फोबिया में क्या होता है, एक्यूट विजन होता है, या तो ये आ जाए या फिर ये आ जाए। नेक्स्ट देखो, बेटा नेक्स्ट आया, ये हमारे एंडोक्राइन सिस्टम से है। निम्न में से सेकेंडरी मैसेंजर नहीं है। आप अच्छी तरह जानते हो एनसीईआरटी में लाइन है, आपको अच्छी तरह मालूम होना चाहिए। देखो आपने देखा एनसीईआरटी में जहां डायग्राम बना हुआ है 22.1 ए और 22.1 बी में आप देखते हैं, एक तो डायरेक्ट ही यहाँ से आपको मालूम है रिसेप्टर के रूप में काम करता है, फिर यहाँ से ये प्राइमरी मैसेंजर के रूप में हार्मोन काम कर रहा है, फिर यहाँ से जगह चला गया ये, इसमें जाकर आपको मालूम है यहाँ रेस्पॉन्स की स्टेप आता है, फिर यहाँ से क्या चलता है बायोकेमिकल यहाँ सिंथेसिस मतलब प्रोटीन सिंथेसिस है, फिर फिजियोलॉजिकल रिएक्शन में आता है, तो यहाँ पर क्या हो जाता है दूसरा फंक्शन हो जाता है। और दूसरा आप देखते हो स्टेरॉइड जो होते हैं वो डायरेक्टली इंटरेक्ट होते हैं, वहां पर आपको मालूम है न्यूक्लियस में यहाँ रिसेप्टर के पास जाकर फिर यहाँ से एमआरएनए या फिर वहां से क्या करते हैं वो स्टेप जानते हैं, फिर वहां से कौन सा होता है बायोकेमिकल सिंथेसिस मतलब प्रोटीन सिंथेसिस होता है, फिर फंक्शनल के रूप में काम करते हैं। इनमें आपको मालूम है सेकेंडरी मैसेंजर जो आया वो इस वाले में यूज आया, तो इसका मतलब आपने देखा यहाँ सी एम पी लिखा हुआ है, प्लस कैल्शियम लिखा हुआ है, और इसके जस्ट ऊपर वाला पैराग्राफ यहाँ डायग्राम के ऊपर आप देखेंगे तीसरी लाइन, तो यहाँ साफ लिखा हुआ है साइक्लिक AMP, IP3 और CA। इसका मतलब ये तीनों तो है लेकिन ये सेकेंडरी मैसेंजर नहीं है, इसलिए यहाँ सोडियम आंसर मतलब 4 चला जाता है, जो कि नॉट पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना बेटा। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से आपके पास आया वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, उत्तक व अंगों के प्रत्यारोपण में कुछ रोगियों को बचाना असफल हो जाता है क्योंकि रोगी द्वारा उस उत्तक या अंग को नकार दिया जाता है। इसके लिए किस प्रकार की प्रतिरक्षा अनुक्रिया उत्तरदायित्व है? यह हमारी इम्यूनिटी से लिया गया प्रश्न है कि ट्रांसप्लांट ऑफ टिश्यू या organs of certain patient of fall to to the rejection of such tissue या organ by the patient, which type of immuno response is responsible for the such rejection. आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा, हर साल ये घुमा फिरा के एक साल छोड़ के एक साल प्रश्न आता ही है, और ये सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी से रेस्पॉन्स से आंसर जाता है। और आपको मालूम है यहाँ इसको बचाने के लिए साइक्लोस्पोरिन का रूप भी आपको मालूम होगा, ये भी याद होना चाहिए। मैं समझूं अच्छी तरह आपको आ गया होगा। 4 नंबर इसका चौथा ऑप्शन चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा, नेक्स्ट आया बेटा रीड the following statement. ये हमारे एंडोक्राइन से ही है, निम्न कथनों को पढ़िए और फिर आपसे सही विकल्प का चयन कीजिए कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, चूज the correct option. अब पहला है the hormone of glow zona glomerulosa maintain the osmotic pressure of our body. देखो याद रखना, जब हम कॉर्टेक्स पार्ट और मेडुला पार्ट, ये हमारे पार्ट है, अब इसको याद रखने के लिए इसको यूं रखना मेन, एम फॉर मेडुला, और मेडुला से निकलता है एपिनेफ्रिन और नॉन एपिनेफ्रिन, इमरजेंसी हार्मोन के रूप में आपको मालूम है एपिनेफ्रिन काम करता है। और यहां ये होता है कॉर्टेक्स, और इसके लिए आप याद रखेंगे, एक ट्रिक बता रहा हूं, गो for rest, ठीक है, एंड मेक गुड स्वीट्स। पहले आराम कर लो, बाद में अच्छा मीठा बनाना। तो देखो ये तो है उसका जोन, इसका नाम है ग्लोमेरुलोसा, और एम फॉर मिनरलोकोर्टिकोइड, और मिनरलोकोर्टिकोइड में एल्डोस्टेरोन जो कि ऑस्मोटिक प्रेशर में हेल्प करता है, इसका मतलब ये तो चला गया। फिर आ रहा है फेसिकुलेट, इसमें कॉर्टिसोल, देखा यहां से ग्लूकोकोर्टिकोइड जो कि लाइफ सेविंग हार्मोन के रूप में काम करता है, और ये है जोना रेटिकुलरिस जिसमें सेक्स स्टेरॉइड हार्मोन्स के रूप में काम करते हैं। बेटा ट्रिक्स याद रहनी चाहिए, इससे प्रश्न और भी सॉल्व हो जाएंगे। तो पहला सही है। दूसरा देखो यहां से कह रहा है सिक्रेशन ऑफ जेक्स्ट्रामेडुलरी, यहां सेल्स होती है जैसी cells responsible formation of the RBC erythropoiesis के रूप में, इसका मतलब ये भी सही है। और फिर कह रहा है हार्मोन आर सिक्रेट बाय, देखो ओनली लग गया बेटा, ओनली, क्योंकि आप जानते हो कुछ इस प्रकार के ऑर्गन भी है जो एंडोक्राइन नहीं है फिर भी हार्मोन छोड़ते हैं, जैसे मान लो जीआईटी है, वहां से गैस्ट्रिक हार्मोन निकलते हैं। उसके अलावा आप जानते हैं हार्ट जिसमें एएनएफ फैक्टर जो बीपी को कम करता है। उसके अलावा आपको मालूम है किडनी जहां इरिथ्रोपोइसिस स्टेज है, तो इसका मतलब आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा ये तो बिल्कुल गलत हुआ, क्योंकि केवल यहां आ गया तो केवल से ये गलत हो रहा है, इसलिए आपका पास ए और बी आंसर चला जाता है। और यहाँ आंसर हुआ, देखो किसको छोड़कर, सी को छोड़कर, देखो सी को छोड़कर सारे सही हैं, इसका मतलब तीन नंबर आंसर इसका चला जाता है। ये आपको अच्छी तरह मालूम चल गया, except C and all are true. Next point देखो बेटा, यहां से आया बेटा, निम्न चार कथनों पर विचार कीजिए, केवल सभी सही कथनों वाला विकल्प चुनिए। देखो बेटा अच्छी तरह सुनना, इंपॉर्टेंट है। मैंने कहा था एक प्रश्न हमारे बेसिक कॉन्सेप्ट से आता है बेटा, और ये क्लासिफिकेशन का बेसिक कॉन्सेप्ट है जहां आपको मालूम होना चाहिए। देखो क्या कह रहा है, प्राणी जगत सभी सदस्य बहुकोशिकीय होते हैं। आपको मालूम है हम प्रोटोजोआ अगर लें तो यूनिसेलुलर होता है, इसीलिए प्रोटिस्टा में उसको रखा गया। अब देखो मल्टी सेलुलर, और members of Animalia are the multi cellular, बिल्कुल सही बात है बेटा। दूसरा sponge the cells are arranged as a loose and cell aggregate, बिल्कुल आपको मालूम है, ये भी सही है। प्लेटीहेलमिन्थीस से एग्जिट द सेलुलर लेवल, देखो बेटा यहां से गलत हो गया क्योंकि यहां पर आपको मालूम है ऑर्गन लेवल आ जाता है, इसका मतलब ये वाला गलत हुआ है। फिर इकाइनोडर्मेटा एग्जिट द रेडियल और bilateral symmetry depend on the stage of the life cycle. आपने बेटा एनसीईआरटी में एक टेबल बनी हुई देखी होगी, एक जिसमें सबको बांटा, जैसे कि मान लो पहले आया बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, फिर सिमेट्री, फिर उसके बाद में सिलोम और फिर एग्जाम्पल आए। यहाँ एक स्टार लगा के एक लाइन लिखी हुई है, उस लाइन को यूं का यूं उठाया हुआ है, ध्यान रखना। इकाइनोडर्मेटा जो होता है उसके जीवन चक्र की अवस्था के अनुसार अरीय या द्विपार्श्वीय समिति आती है। जीवन चक्र में मतलब वयस्क जो होता है उसमें बेटा अरीय समिति के रूप में संरचना मिलती है, जबकि लार्वल अवस्था जो होती है उसमें स्पेशली द्विपार्श्वीय समिति मिलती है। ये डायरेक्ट यूं भी घुमा फिरा के पूछ सकता है और वहां से अब मैंने इसको यहां से उठा लिया तो आपको मालूम चल गया बेटा कि डी स्टेटमेंट, इसका मतलब यहां सी गलत है और ए बी डी सही है। अब ए बी डी सही कहां आ रहा है, देखो इसमें बी आ गया, यहां आपको मालूम है, लेकिन सी भी आ गया, इसका मतलब गलत हो गया। ए बी सही है लेकिन और भी तो देखें, सी डी सही है, लेकिन देखो कथन ए बी एंड डी, भाई सारे ही तो सही देखने पड़ेंगे, सारा पढ़ना पड़ेगा, ऐसा नहीं आया ए और बी देख के आपने आंसर कर दिया या आप सी देख के, सी तो आ ही नहीं सकता, दोनों तो आप तो वैसे ही क्रॉस कर दो, अब तो पूरा तो पढ़ लो यार इसको। तो इसका मतलब statement A B and D यहां पर आंसर चला जाता है। मैं समझू शायद बिल्कुल अच्छी तरह से आपके समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखो बेटा, अब देखो आप यहां से सेक्शन आपके पास कौन सा आ गया बेटा, देखो सेक्शन बी स्टार्ट हो जाता है। यहां पर आपको मालूम है मैक्सिमम यहां 40 मार्क्स यहां आपके पास है। इसका मतलब आप जानते हैं बेटा कि 15 क्वेश्चन आपको यहां दिए हुए हैं, जिसमें से आपको 10 अटेम्प्ट करने हैं। बेटा ऐसे वाले पोर्शन में हमेशा वो प्रश्न करने चाहिए जो देखते ही टिक करते ही आंसर आ जाते हैं। टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, पूरे 15 पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको। देखो पढ़ते ही आपको लग रहा है कि वास्तव में ये, अ, 100% सही है, तो क्यों अपना टाइम वेस्ट करें। तो देखो यहाँ पर क्या होता है, लेकिन अपन तो यहाँ तो पूरी बात करेंगे बेटा। निम्न प्रघटनाओं का सही क्रम पहचानिए बेटा। ये ओरिजिन ऑफ यहाँ होमोसेपियंस से लिया गया है कि मानव का विकास कैसे हुआ है, उसने क्या-क्या किया है। अब इसके लिए देखो मैं एक ट्रिक बताता हूं, उसके बाद इसको एक्सप्लेन करूंगा और ये ट्रिक आपकी 100% काम में आएगी। क्या देखो, प्लीज ये लिख लेना, प्लीज do, यहां आएगा remember apple has essential nutrient for Homo sapiens sapiens. अब ये सारी सीरीज याद करवा देता है। अब देखो आपके प्लीज तो लगाने की जरूरत नहीं है बेटा, क्योंकि एक गुरु क्या प्लीज बोलेगा आपसे। अब देखो ये वैसे पेलियोपिथिकस है, ये है नहीं, लेकिन एनसीईआरटी में यहाँ स्टार्ट हुआ। देखो डायोपिथिकस पहले आया, फिर रामापिथिकस, फिर ऑस्ट्रेलियोपिथिकस, फिर होमो इरेक्टस। अब देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ क्या हुआ, क्या कहा, please do remember apple has, apple has, has has has, यहाँ हैज, तो यहाँ होमो हिबिलस हो गया, फिर एच लग गया तो यहाँ होमो स्टार्ट कर देना है, होमो इरेक्टस हो गया है, होमो इरेक्टस यहाँ से हुआ, ये यहाँ से इरेक्टस के बाद में होमो निएंडरथल वाला हो गया, होमो यहाँ फॉसिलिस वाला हो गया, और होमो सेपियन सेपियंस है। ये सीरीज अच्छी तरह बेटा याद करके जाना जिससे कि आंसर सही हो जाए। अब देखो बेटा क्या है, सबसे पहले आप डायोपिथिकस देखो इसमें है क्या, नहीं है। फिर देखो आप रामापिथिकस, बिल्कुल यहाँ रामापिथिकस नजर आ रहा है सर, इसका मतलब फर्स्ट आपके पास क्या आएगा, यहाँ बी आएगा। आप ऑप्शन बाद में मैच करेंगे, पहले यहाँ आप मैच करवाएं। फिर उसके बाद में पूछा गया दूसरा कौन सा आया, यहाँ रामापिथिकस के बाद में ऑस्ट्रेलियोपिथिकस, एप्पल का मतलब ऑस्ट्रेलियो, बिल्कुल आ रहा है बेटा ऑस्ट्रेलियोपिथिकस, इसका मतलब बी के बाद ई आएगा। पहले तो अपना टाइम बचाएं अपन कि बी के बाद ई कितने में है, इसका मतलब यहाँ ई पहले आ गया, ये गलत हो गया है, बी के बाद ई इसमें भी है और इसमें भी है, यहाँ ये गलत हो गया, दो ही बचे हैं, इसका मतलब आपको यहीं ढूंढना है बस। अब देखो उसके बाद क्या आता है, फिर क्या आया, फिर देखो ये कह रहा है होमो यहां से आया बेटा हिबिलस, इसका मतलब यहां से एप्पल के बाद में होमो हिबिलस, इसका मतलब ए। शायद मैं समझता हूं आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है आपके पास। देखो कौन सा बी ई और दूसरा कौन सा आ गया यहाँ पर ए वाली स्ट्रक्चर है, इसका मतलब आंसर तो हंड्रेड परसेंट मालूम चल गया है, फिर भी अपन देखते हैं। अब देखो लास्ट में यहां पर आपको मालूम है क्रोमैग्नॉन ने गुफा बनाना स्टार्ट किया था, इसका मतलब सी। और लास्ट में सिविलाइजेशन में आपको मालूम है होमो यहाँ एग्रीकल्चर डेवलप्ड हो गई थी, तो इसका मतलब यहाँ डी आया। अब मैच करवा दो B E A C D और यहाँ बी ई ए आपको मालूम है सी डी, मतलब दो नंबर आंसर चला जाता है बेटा। इंपॉर्टेंट है, मैंने जो ट्रिक्स बताई है इसको आप लिख के याद करें, ध्यान रखें, बहुत ईजी है, आप थोड़ा सा इस तरीके से याद करके जाएं। फिर देखो नेक्स्ट यहां से आया बेटा, ये आपको मालूम है डाइजेस्टिव सिस्टम से लिया गया, यहाँ एबीसीडी का मैच करना है। अब आप ये नहीं देखें, बस आप ये देखें कहाँ कहाँ क्या नाम है। अब आप यहीं पर लिख दे, जैसे मान लो यहाँ आपके पास इसोफेगल वाला पार्ट आ गया, ये बी वाला पार्ट फंडिक आ गया है, फिर यहाँ सी वाला पार्ट आपको मालूम है कार्डिक आ गया है, यहाँ पर आपके पास पाइलोरस आ गया है। बॉडी इसने दी नहीं है, मान लो बॉडी वाला पार्ट देता तो हम सोचते, इसका मतलब आपको मालूम होना चाहिए बेटा कि वो ऑप्शन में बॉडी भी लिख देता, लेकिन यहाँ है ही नहीं। पहला आया इसोफेगस, बी आया फंडस और फिर उसके बाद में कॉर्डस और पाइलोरस पार्ट आ गया। इसका मतलब आपको मालूम चल गया ग्रसिका, फंडस, कार्डियक और पाइलोरस फर्स्ट ही चला जाता है, आगे ध्यान देने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से आया बेटा function of thyroid hormone, very very most है, ध्यान रखें आप अच्छी तरह। थायराइड हार्मोन का कार्य क्या है? जैसे ही थायराइड ग्लैंड पढ़ते हैं आप, पढ़ने पे लास्ट पैराग्राफ पे आप देखते हैं बेटा, आपको बिल्कुल ऐसे की ऐसे लाइनें मिलती है। रोल ऑफ थायराइड में देखो, ये जल व विद्युत अपघट्य का नियमन करती है, बिल्कुल maintain of water and electrolyte, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है। दूसरा है ये वसा व प्रोटीन का अपचयन, मेटाबॉलिज्म फैट एंड प्रोटीन, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। फिर कह रहा है रुधिर में क्लोराइड आयन का स्तर, देखो कैल्शियम होता तो सोचते वो भी मतलब एक तरह से रेगुलेट करने के रूप में, तो यहां पर वैसे भी ये गलत हो गया है। फिर उसके बाद maintain of IQ and BMR, बिल्कुल एनसीईआरटी में लिखा हुआ है बेसा बेसिक मेटाबॉलिक रेट प्लस यहाँ इंटेलिजेंस क्वोशेंट लिखा हुआ है एनसीईआरटी में, ध्यान रखना ये भी लाइन सही है। अगर आपको याद नहीं है तो एनसीईआरटी के पैराग्राफ को अच्छी तरह पढ़े, आपको इसमें से बिल्कुल हंड्रेड परसेंट है। पहला ये गलत हुआ तो पहला दूसरा और चौथा, पहला दूसरा और चौथा, यहां पर आपके पास यही आंसर चला जाता है। इसका मतलब पहला दूसरा और चौथा आपके पास आंसर है। जल व विद्युत अपघटन का नियमन करती है, वसा व प्रोटीन का अपचयन करती है, और आईक्यू मतलब यहाँ intelligence quotient plus basic metabolic rate को बनाए रखती है। ये सारे सही है, एनसीईआरटी में लाइन टू लाइन लिखी हुई है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से पूछा गया बेटा कि मानव के फेफड़े विभक्त होते हैं, जो लंग्स होता है उस लंग्स में आपको मालूम है क्या डिवाइडेशन है। देखो मान लो यहां ये ट्रेकियल पार्ट है, ये बाइफ्रैक्टेड होता है टी फाइव से, मालूम चला। अब यहां पर आपको मालूम है ये हमारा लंग्स से यहां पर आता है, यहां इस वाले में कॉर्डिक नॉच होता है। इसमें आपको मालूम है जैसे मान लो ये एक ऑब्लिक स्ट्रक्चर है और ये एक यहाँ ट्रांसफर स्ट्रक्चर हॉरिजॉन्टल पार्ट है, तो इसमें एक सुपीरियर, मिडिल और इंफीरियर, और इसमें केवल सुपीरियर या इंफीरियर यहाँ पर है। तो इसका मतलब तीन तो जो है वो राइट लंग्स में आ गए, टू लेफ्ट लंग्स में आ जाते हैं। इसका मतलब three right and two left lobe के रूप में आंसर फर्स्ट ही चला जाता है, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है बेटा। नेक्स्ट देखो, यहां पर नेक्स्ट आया बेटा, ये हमारे एम्ब्रियोलॉजिकल पार्ट से है कि ब्लास्टोसिस्ट बाहर की ओर विन्यासित ब्लास्टोमियर कोशिका को, निश्चित एनसीईआरटी की लाइन है, इसे अपन क्या बोलते हैं, ट्रोफोब्लास्ट के नाम से जानते हैं। इनको यहीं पर लेना चाहिए जिससे कि मैच हो जाए। फिर इससे जुड़ी कोशिका का आंतरिक समूह क्या कहलाता है, इनर सेल मास या आंतरिक कोशिकीय पुंज कहलाता है। अब अपन देखते हैं कौन सा मैच हो रहा है, ए ट्रोफोब्लास्ट और बी यहाँ इनर सेल मास, बिल्कुल आपको मालूम है। देखो कैसे, यहाँ आपको मालूम है ये एक ब्लास्टोसिस्ट के रूप में एक स्ट्रक्चर देखा, अब आपने इसे कहा इनर सेल मास, और बाहर आप जो लेयर देख रहे हैं तो ये सेल कौन सी, इसकी ट्रोफोब्लास्ट। तो ये कह रहा है द ट्रोफो एक blastomere the blastocyst are arranged in outer side ट्रोपोब्लास्ट सेल, ये तो हो गया इसमें, और inner group is cell attach to the trophoblast cell, वो जो पार्ट होता है वो जिससे जुड़ी हुई होती है उसका नाम क्या है, इनर सेल मास, उससे ये जुड़ा हुआ होता है। तो यहाँ आपको मालूम चल गया ब्लास्टोसिस्ट के बाहर की ओर विन्यासित ब्लास्टोमियर कोशिका के समूह ए, जो कि एक तरह से ट्रोपोब्लास्ट है, और उससे जुड़ी हुई कोशिका का आंतरिक समूह क्या कहलाता है यहाँ पर, स्पेशली इनर सेल मास के रूप में जाना जाता है। फर्स्ट ही आंसर चला जाता है बेटा, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से पूछा गया द, ये हमारे वो एनिमल हस्बेंड्री वाले पार्ट से है, एप्लीकेशन ऑफ ZOOLOGY से, the primary product and secondary product of honey bee are respectively. क्या पूछा गया, मधुमक्खी का प्राथमिक व द्वितीयक उत्पादक क्रमशः कौन सा है। बेटा आपको मालूम है, यहां पर अच्छी तरह याद रखना कि किस रूप से यहां पर आपके पास आया। देखो क्या पूछा गया भाई, वैक्स है और हनी है, तो वैक्स इसका प्राइमरी पार्ट है, ध्यान रखना कर्म से, और दूसरा सेकेंडरी कौन सा है, हनी वाला पार्ट है, इसलिए आंसर आपके पास मोम और शहद यहां से चला जाता है, बी वैक्स और हनी के रूप में आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा, मतलब पूछा गया है ये हमारे ओरिजिन ऑफ लाइफ में एडेप्टिव रेडिएशन जो है उसका उदाहरण कौन सा नहीं है। आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा, not example of adaptive radiation, Darwin finches, ये तो बिल्कुल 100% आपको मालूम है एडेप्टेशन है। दूसरा है यहाँ मार्सुपियन स्तनी, ये भी है, अफरा स्तनी, ये भी है। क्यों? क्योंकि देखो जिनका ओरिजिन आपके पास क्या हो रहा हो सेम, और फिर यहाँ से डाइवर्ट हो रहे हो अपने चाहे फूड या रिप्रोडक्टिव या अदर किसी रिक्वायरमेंट के लिए, तो वो डाइवर्जेंट की स्टेप आते हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर एडेप्टिव रेडिएशन में तीनों यहाँ आ रहे हैं, और अब ये इसने पूछा है नॉट, इसका मतलब ये वाला पार्ट क्या है, कॉन्वर्जेंट वाला स्ट्रक्चर आता है, इसलिए यहाँ पर कौन सा हुआ, गलत पूछा गया है, कौन सा नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं है, तो आंसर कौन सा चला जाएगा यहाँ, फोर्थ चला जाता है, क्योंकि ये वाला आंसर नहीं पूछा गया है, तो यहाँ पर फोर्थ आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से आपके सामने आया बेटा, जिसके अपन कहते हैं क्या कि नर के स्थायी गर्भ निरोध के लिए निम्न में से कौन सी विधि की सलाह दी जाती है। इंपॉर्टेंट है ये, रिप्रोडक्टिव हेल्थ से है। Which of the following is advice to the male partner as a terminal method of the contraceptive, किसके लिए, मेल के लिए। अब देखो आपको मालूम है यहां पर या तो ट्यूबेक्टोमी होता है या वैसेक्टोमी, क्योंकि परमानेंट मेथड है वो, आपको मालूम है स्थायी परमानेंट, ध्यान रखना यहाँ, जो कि एक तरह से स्थायी रूप से काम कर रहा है कि नर में एक ऐसा मेथड जो कि टर्मिनल मेथड ऑफ कॉन्ट्रासेप्ट के लिए एडवाइस किया जाता है, तो आंसर वैसेक्टोमी के रूप में जाना जाता है। नॉलेज बेचारा पूरा होना चाहिए, आप ध्यान रखिए बेटा चारों ऑप्शन के बारे में। नेक्स्ट देखो बेटा, ये हर बार एक न्यूमेरिकल बेस पे प्रश्न आता है या हार्डी विनबर्ग इक्वेशन के आधार पे प्रश्न आता है। आप अच्छी तरह जानते हो P plus Q equal one, यहाँ इस मेथड से हम निकाल देते हैं। अब अगला देखो क्या कह रहा है, ये कह रहा है स्मॉल ए मतलब रिसेसिव फॉर्म कितना है, यहाँ छत्तीस परसेंट है। इसका मतलब आपको मालूम है बेटा, आप इसका फॉर्म निकालेंगे 0.6 आ जाएगा। ये 0.6 आता है तो आपके पास P क्या होगा, आप P निकालेंगे तो क्या हो जाएगा 1 माइनस zero point six equal zero point four. अगला पूछ क्या रहा है, टू पी क्यू पूछ रहा है, तो इसका मतलब आपके पास P कितना आ चुका है 0.4, Q अगले ने आपने निकाला 0.6 और टू पी क्यू निकालेंगे तो आप इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे परसेंटेज में पूछेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा 0.4 इंटू जीरो पॉइंट सिक्स कितना हो गया, सिक्स इंटू फोर बराबर कितना हो गया 24 इंटू टू बराबर कितना हो गया यहाँ पर 48। और परसेंटेज के रूप में देखें तो यहाँ आपको मालूम है कितना हो गया 48%। बिल्कुल ये न्यूमेरिकल बेस्ड है बेटा, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। ये कुछ भी पूछ सकता है, पी स्क्वायर पूछ सकता है, टू पी क्यू पूछ ले, क्यू स्क्वायर पूछ सकता है, या पी पूछ सकता है, या क्यू पूछ सकता है। आप हर तरीके से तैयार होके जाए। फिर नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से पूछा गया बेटा, ये हमारे आपको मालूम है ड्रग्स वाले पार्ट से लिया गया है कि यहां पर पूछा गया कैनिबिनॉइड्स ड्रग्स का जो रिसेप्टर होता है वो यहां पर प्रेजेंट होता है, मतलब मुख्य रूप से प्रिंसिपली जो होता है वो प्रिंसिपली कहां पर प्रेजेंट है। निश्चित बेटा तुम्हें मालूम है यहाँ ब्रेन आंसर चला जाता है और कुछ दिख ही नहीं रहा है, इसलिए कोई ज्यादा सोचने की जरूरत भी नहीं है। और उसके बाद नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ पूछा गया, ये हमारे रिप्रोडक्टिव सिस्टम से है, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में छोटी अंगुली जैसी संरचना जो कि यहाँ मूत्र द्वार के ऊपर दोनों लघु प्रकोष्ठ के ऊपर मिलन वाले बिंदु के पास स्थित होती है। एनसीईआरटी की लाइन है, a tiny finger like structure which is lie at the upper junction of the two labia minora. Hindi medium में मेजोरा है इसलिए उसको सही करें आप। And above the urethral opening is, आपको मालूम है बेटा लेबियल मतलब होता है एक लिप लाइक स्ट्रक्चर। अब जैसे मान लो यहां पर ये है मेजोरा पार्ट, ये लिबिया मेजोरा हुआ यहां पर, और ये अंदर वाला पार्ट हुआ लीबिया माइनोरा, और इस ये वाला पार्ट हुआ यूरिथ्रल पार्ट हुआ, और ये वाला पार्ट हुआ वेजिनल पार्ट। तो आपको मालूम है यहां से ऊपर के ना teeny finger like structure which lie at the upper junction of two labia, यहां वाले पार्ट पर एक एक फिंगर लाइक, एक टीनी छोटा सा फिंगर लाइक प्रोजेक्शन के रूप में स्ट्रक्चर दिखता है, तो उसे किस नाम से जाना जा रहा है? एक छोटी सी अंगुली जैसी संरचना जो कि मूत्र द्वार के ऊपर दोनों मेजोरा माइनोरा वाले पार्ट पर प्रेजेंट होती है, लीबिया माइनोरा पार्ट के ऊपर मिलन वाले बिंदु स्थित होते हैं, उसे किस नाम से कहेंगे अपन? Is known as clitoris के रूप में जाना जाते हैं, इसे बंगसेक के रूप में जाना जाता है। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से पूछा गया बेटा, ये हमारे डिजीज वाले से ही है, एचआईवी का अनुवांशिक पदार्थ है, मतलब the genetic material of H Y. यहाँ एचआईवी या ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस है, आप जानते हैं बेटा आरएनए है और वहां दो मोल है, लेकिन सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए के रूप में जाना जाता है, ध्यान रख लेना, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम काफी गहराई पड़ जाते हैं, छोटी छोटी चीजें छोड़ देते हैं जिन्हें बेसिक आना ही चाहिए। नेक्स्ट देखो बेटा, ये हमारे अलग अलग पार्ट से आपने देखा उठाया हुआ है, आपको मालूम होना चाहिए। देखो आपने देखा नर्व सिस्टम से है, अलग अलग पार्ट से। पहला पॉन्स, मैंने कहा ना ऐसे मैच नहीं करवाना है, ऐसे मैच करवा दिया, ऐसे करवा दिया, या फिर ऐसे करवा दिया, या फिर ऐसे करवा दिया, नहीं, हम सामने लिखेंगे। पहला आ रहा है बेटा पॉन्स। पॉन्स में आपने देखा बेटा न्यूमेटिक सेंटर के नाम से जाना गया, तो इसका मतलब थर्ड इसमें आंसर पहले आपके पास चला जाता है, थर्ड। लिम्बिक सिस्टम आप अच्छी तरह जानते हो बेटा, इसे एक सेक्सुअल बिहेवियर या इमोशनल ब्रेन के रूप में जानते हैं बेटा, फर्स्ट। उसके बाद में मिड ब्रेन जो आप जानते हैं यहाँ पर क्वाड्रिजेमिना के रूप में, यहाँ सेकंड, और मेडुला ऑब्लंगाटा के रूप में ये रेस्पिरेटरी का सेंटर जो कि यहाँ चार चले जाते हैं, तो तीन एक, तीन एक दो चार। अब आपको मालूम है बेटा यहाँ पर आपने देखा पहले आपके पास तीन गए, फिर उसके बाद में आपके पास एक गया, फिर आपके पास दो गए और फिर आपके पास चार गए। फर्स्ट आंसर ही चला जाता है। मेथड ऐसे ही याद रखना क्योंकि कभी मैच करने में मिस्टेक हो जाती है। फिर नेक्स्ट देखो बेटा, यहां से आया बेटा आप, ये भी अपने डिजीज वाले से हैं कि अधिकांश कैंसर का किस मिश्रण से इलाज किया जाता है। भाई सारे एक साथ ही ले लेंगे अब यहाँ। Mostly the cancer are treated by combination of, देखो यहाँ सर्जरी भी आना है, रेडियोथेरेपी आना है, कीमोथेरेपी आना है, इम्यूनोथेरेपी आना है। तो देखो सबसे ज्यादा आपको मालूम है सर्जरी यहाँ आया है, फिर रेडियोथेरेपी आ गया, कीमोथेरेपी आ गया। इसका मतलब यहाँ पर सारा का सारा कंबाइंड ट्रीटमेंट सर्जरी, रेडियोथेरेपी और कीमोथेरेपी के आधार पर आंसर आपका फोर चला जाता है, इसलिए घबराने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट देखो बेटा, आपसे पूछा गया यहाँ पर tectorial membrane is present in. आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि हम जैसे मान लो ये इंटरनल ईयर की बात कर रहा है और आपको मालूम है यहाँ हमने देखा ये पार्ट हुआ V M T. V M T मतलब यहाँ scala vestibuli, scala media, scala tympani के रूप में। और यहाँ आपको मालूम है जस्ट ये बेसल मेम्ब्रेन है और ये रीजनर्स मेम्ब्रेन है। और यहाँ पर आपको मालूम है दो तीन रो में आपके पास यहाँ कोटी के ऑर्गन है और यहाँ टेक्टोरियल मेम्ब्रेन का नेचर आपको मिल जाता है। इसका मतलब ये middle part of the cochlear part में प्रेजेंट है। इसका मतलब आपने देखा टेक्टोरियल कोक्लिया के मध्य कक्ष में प्रेजेंट है, ऊपरी कक्ष में आ गया, नीचे वाले में ये आ गया है, बारिश का मतलब नहीं था, आपके पास बचा ही एक ही ऑप्शन था, इसलिए middle chamber of the cochlear यहाँ से सेकेंड आंसर चला जाता है। अब देखो बेटा, मुझे काफी उम्मीद है कि आपका वैसे गलत नहीं हुआ होगा। बाई चांस अगर आपके कोई गलत होते हैं तो आप पे प्रॉब्लम काउंटर पे आके ज़रूर एक दो बार आप फैकल्टियों से मिलके, सभी यहाँ फैकल्टियाँ एक्सपर्ट फैकल्टी हैं और बॉस के सानिध्य में आपको मालूम है सबसे बढ़िया काम चल रहा है। आपने देखो साढ़े बारह हज़ार आपने कम से कम इतने प्रश्नों को सोल्व कर लिया है। इसके अलावा आपने बायो केम डी टी एस दे दिया है, इको फिजिक्स दे दिया है, इतने मेजर इतने माइनर दे दिए हैं। यहाँ तक तो आते आते बच्चा यार बोल्ड हो जाता है। और इसका मतलब आप वास्तव में ही बहुत ही इंस्टीट्यूट, एक ऐसा इंस्टीट्यूट जो कि एक पारिवारिक माहौल के रूप में बच्चे के साथ मतलब पहले दिन से लेकर लास्ट दिन तक साथ लगा हुआ है और वहां पर तुम पढ़ रहे हो, इसका मतलब इससे बढ़िया क्या हो सकता है। बेटा सिलेक्शन श्योर होगा, टेंशन करने की जरूरत नहीं है। आप इनके चारों ऑप्शनों के बारे में नॉलेज रखें। आप सोचो ये दस आपके पास दंगल है और आप सोचो कि एक में चार ऑप्शन आते हैं, आप चाहे तो चालीस दंगल तैयार कर रहे हैं, इसलिए आप घबराए नहीं, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। और मैं समझता हूं कि जो आप ये मत सोचो कि हमारे नंबर कम आ रहे हैं या कम कम चल रहे हैं, बेटा आप अच्छी मेहनत कर रहे हैं, आप नंबरों की तरफ कम जोर दें, कोई दिक्कत नहीं है। सिली मिस्टेक को दूर करें, जितनी गलतियां यहाँ हो जाती है एग्जाम में उसका फायदा होगा, इसलिए टेंशन नहीं करें, मस्त रहे, आराम से हंसे और मस्त रहे, पढ़ाई करें, ध्यान दे और बॉस के सानिध्य में जैसा आपको बताया जा रहा है वैसा वैसा आप करते जाए, जरूर आपको सफलता मिलेगी। और ईश्वर से, अल्लाह से, जो भी आप मानते हो उनसे यही आके विनती है कि आपको बहुत ऊंचाई पे लेके जाएं। और CLC आपको मालूम है टॉप पे है, यहाँ अपने भाइयों का बहनों का आप एडमिशन करवाएं और उसका पूरा का पूरा फायदा उठाएं। और मैं समझता हूँ आप अच्छी तरह बहुत खुश होंगे, सिलेक्शन आपका निश्चित होगा, टेंशन करने की जरूरत नहीं है। जय जय CLC, Vijay CLC, thank you.